सभी लाइव देखने वालों को नमस्कार। मैं सर्वेश कुमार यादव, मैं झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट से एक गांव से बिलोंग करता हूं, ठाठवाड़ी, जो नारनौल के पास है, हरियाणा बॉर्डर पे। और मैं पिछले 11 साल से CLC परिवार से जुड़ा हुआ हूं। मेरा टोटल जो एक्सपीरियंस है वो 13 साल का है। मैं यही कहूँगा कि काफ़ी देर से अपन ने जो भी बातें की हैं CLC के जो हर पॉइंट्स पे उस पर बात हो चुकी है और आपको पता लग गया होगा हम हर चीज़ में परफेक्ट हैं और हमेशा परफेक्शन को और बढ़ाते हैं, हमेशा उसकी तरफ बढ़ते रहते हैं। अपडेशन के मामले में कोई भी चीज़ लो आप, study material, classes, management, teaching staff, non teaching staff, हर चीज़ में अपडेट रहने की कोशिश करते हैं। तो मैं जैसा मैंने महसूस किया है इतने सालों में टीचिंग करते हुए देखा है मैंने, जो क्लास है, क्लास में जाने के बाद केवल दो ही चीज़ों के बीच में इंटरेक्शन होता है, एक तो फैकल्टी और सामने बैठे हुए बच्चे, उसके अलावा तीसरा कोई इसके अंदर डिस्टर्बेंस नहीं है। टीचर जो होता है उसके अंदर होती हैं skills, these are the teaching skills जो उसके पास हैं, क्योंकि उसके पास एक्सपीरियंस है, इतने साल से पढ़ा रहा है तो वो हर साल, हर साल तो छोड़ो, हर महीने अपने आप को अपडेट करता है वो कि मैं कैसे स्किल्स को इंक्रीज करूं, मैं कैसे टॉपिक को ऐसा डिलीवर करूं कि बच्चे को क्लियर हो जाए। वो जो 90 मिनट की जो क्लास होती है हमारे यहाँ एक क्लास, उसमें उस सब्जेक्ट को इतना उसको प्योरीफाई करके दिया जाए कि उसको NEET के एग्जाम तक वो प्रॉपरली याद रहे, उसका कोई क्वेश्चन गलत नहीं हो। लेकिन मैं अभिभावकों को और जो भी बच्चे देख रहे हैं उनको एक बात कहना चाहूँगा, एक चीज़ और होती है क्लास में, these are the learning skills. और लर्निंग स्किल्स जो होती हैं वो बच्चे की होती हैं, जिन पे बहुत कम बच्चे फोकस करते हैं। मैंने देखा है 90% बच्चों को मालूम ही नहीं है कि सामने वाला जो आपको गाथा सुना रहा है उसको किस बिहेव से लेना है, कैसे सुनना है, उसके ऊपर एनालिसिस क्या करना है। और क्लास में आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसको तुरंत विद इन सेकंड आपको एनालाइज करके और उसको अपनी मेमोरी में सेट करना होता है। तो लर्निंग स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्लास में, और जो ये स्किल्स हैं वो बच्चे के अंदर या तो इनबिल्ट हैं या स्कूल में उसको सिखाई जाती हैं कि आपको लर्न कैसे करना है। आजकल इसके ऊपर भी कार्य किया जाता है। और मैंने यहाँ पर एक बड़ी बात देखी है, ऐसे बच्चे आते हैं जो बेचारे बहुत मेहनत करते हैं, बहुत स्टडी करते हैं, क्लासेज, कैंप वगैरह, लेकिन उनके मार्क्स कम आते हैं और इन बच्चों पे विशेष ध्यान दिया जाता है। मैंने मतलब मुझे आश्चर्य होता है कि कोई भी संस्था का मालिक एक साल में जितने बच्चे वहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं, एक एक बच्चे से मिलना बहुत मुश्किल है, कहने से कुछ नहीं होता। हर बच्चे से हर साल बॉस मिलते हैं, हम लोग जो हमें मेंटर बनाया जाता है, एक एक स्टूडेंट के स्कोर कार्ड पे फोकस किया जाता है कि आपका स्कोर क्या चल रहा है, बातें करना, स्कोर को इम्प्रूव करवाना, सब्जेक्ट पे बात करना इतना आसान नहीं होता। कई बार लगता है कि इतने साल हो गए यहाँ पर पढ़ाई, टीचिंग कर रहे हैं, कभी मूव करें, ये करें, मतलब काफ़ी चीज़ें हमारे सामने भी फेस होती हैं, हमें भी बहुत कुछ दिमाग लगाना पड़ता है। मैं तो लाइव चल रहा है, खुलेआम कह रहा हूँ कि जिस दिन कई बार होता है कुछ लोग जो है स्विच करते हैं, कोचिंग छोड़ जाते हैं, मैं भी कह रहा हूँ ऑनलाइन, मैं उस दिन कोचिंग छोड़ के चला जाऊंगा जिस दिन कोई आके ऐसा डायरेक्टर आ जाएगा, वो कहता है कि हर साल मैं मेरे हर बच्चे से फेस टू फेस बात करता हूँ, रोज जो है क्लास में बच्चों से मिलने जाता हूँ और 24 घंटे सुबह से लेकर शाम तक कोचिंग को टाइम देता हूँ। मैं खुलेआम कह रहा हूँ कि कोचिंग छोड़ के चला जाऊंगा, उसको ज्वाइन कर लूंगा विदाउट सैलरी, पैसे भी नहीं लूंगा, मैं फ्री में काम कर लूंगा। ये चीजें हैं CLC की जो
वीरेंद्र, नोट किया जाए, इसको तनख्वाह नहीं चाहिए।
ये।
दोस्तों बहुत जोरदार बात ये है, इसको बोलते हैं टीम। कुछ चंद पैसों के लिए हर साल अपने आप को बाजार में बेचने का नाम शिक्षक नहीं है। हर साल अपने आप को बाजार में बोली लगा के बेचने वाले, पिछले चार साल में कई लोग तो ऐसे जो चार साल पहले CLC थे, अब पता लगा वो सात कोचिंग बदल के फिर वापस रिज्यूम लेके हमारे पास आ जाते हैं। कई बार तो ये होता है कि जिन लोगों को इंटरव्यू लेके उन्होंने अपॉइंट किया था, वापस जब CLC आते हैं तो वो उनका इंटरव्यू लेते हैं जो अपॉइंट किया। वो कहते हैं ना कि जब तालाब भरा होता है, जब तालाब भरा होता है तो मछलियां खाती हैं कुछ कीड़े मकोड़ों को, और जब तालाब सूख जाता है तो फिर कीड़े मकोड़े मछलियां खाने लग जाते हैं। तो आदमी अपनी जगह नहीं रहता। गांव में कहावत है कि भाई जी वैल्यू जगह की है, आपके खूंटे बंदे रहो। अट्ठाईस साल में क्या मेरे पास ऑप्शन नहीं आए क्या? बहुत ऑप्शन मेरे पास भी आए होंगे, लेकिन मैंने कहा नहीं, जीना CLC के साथ है, मरना CLC के साथ है। प्लीज सर्विस बात करने करें अपने।
और आ, मैं बताना चाहूँगा कि बात आती है, अभी साहिल सर ने कहा डेडिकेशन। डेडिकेशन जो है हर इंसान में होना चाहिए। वो जो अपना कार्य कर रहा है उसके प्रति अगर वो डेडिकेटेड नहीं है ना, तो फिर वो धरती पे बोझ है केवल। मैं मेरी बात करूँ, हम टीचर्स हैं, हंड्रेड परसेंट डेडिकेटेड हैं। सुबह भाई हमारे पास ज़िंदगी में कोई काम ही नहीं है पढ़ाने के अलावा। दिन में जो है जो डे टाइम होता है उसमें नौ घंटे तो क्लास में रहते हैं, उसके अलावा करेंगे क्या? तो क्लास में हमें तो जीना होता है, क्लास ही हमारी लाइफ हो गई। क्लास में एंटरटेन करना होता है, बच्चों को पढ़ा के हमें तो अपना टाइम पास कहें या जीवन बिताना कहें, उसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो हम डेडिकेट नहीं रहेंगे तो हमारा तो जीवन तो वैसे ही खराब हो जाएगा, करेंगे क्या पूरे दिन? तो क्लास में जाओ फुली डेडिकेटेड, और बच्चा बहुत समझता है कि कौन टीचर किस बिहाफ पे आपको पढ़ा रहा है। दिल से पढ़ाओगे, बच्चे के दिल में बात, उसके दिमाग में बात जाएगी, उसके जहन में घुसेगी। मैं यही जो भी मेरे साथी जो टीचिंग फील्ड में है कि जिस दिन आप में ये प्रॉपर्टी आ जाए डेडिकेशन की, उसी दिन आप इस फील्ड को ज्वाइन करना। और बिना डेडिकेशन के आप लंबे पढ़ा ही नहीं सकते। दो दिन, दस दिन, एक साल पढ़ा सकते हो, उसके बाद में आपको ये फील्ड छोड़ना पड़ेगा। मैं कहना चाहूँगा, मैं आ, मैं भी एक सामान्य से परिवार से हूँ। मेरे पिता जो हैं मेरे आदर्श हैं, मेरे प्रेरणा स्रोत हैं, वो भी एक टीचर हैं, रिटायर हो चुके हैं। मैंने जो भी सीखा है ना उनसे सीखा है कि कैसे आप वर्क के प्रति डेडिकेटेड हो। उनसे बहुत कुछ सीखा है और आज भी मैं उनसे प्रेरणा लेता रहता हूँ। वो मेरी नज़र में एक आदर्श आदर्श शिक्षक भी हैं, काफ़ी अवार्ड मिले उनको। उनको अपनी लाइफ में टीचिंग की है उन्होंने, उसके अलावा कुछ नहीं किया। उसके अलावा उन्होंने ज़िंदगी में कुछ नहीं किया, केवल क्या किया है, बच्चों को पढ़ाया है। और उनसे मैंने सीखा। मैंने बचपन में डिसाइड किया, देखा कि कितना ये पढ़ाते हैं, कितना आनंद आता है। मैंने तभी डिसाइड किया कि मैं भी एक शिक्षक बनूं। वो चाहते थे मेरे को कि पता नहीं मैं कलेक्टर बनूंगा, क्या बनूंगा, लेकिन मैं एक टीचर बना और आज वो मेरे से खुश हैं और मुझे भी अच्छा लग रहा है कि मैंने इतना कुछ सीखा। तो मैं फाइनली आपको ये बात कहूँगा कि आप बिना मतलब किसी भी भ्रम जाल में ना फंसें, एक बार CLC संस्था में आएँ। जैसे बॉस ने कहा शाम को पाँच बजे आओ, आप एक बार महसूस तो करो, आप जिस अपने बच्चे को किसी कोचिंग को दे रहे हो वो आपका future है, आपका भविष्य है, उसका भी खुद का भविष्य है। ऐसे ही कहीं छोड़ के आ जाओगे कोई ध्यान नहीं देता है। हम लोग एडुकेटर नहीं है कि क्लास में जाके पढ़ा के आ गए और उसको टॉपिक दे के आ गए। हम गार्जियंस हैं, हम बच्चे के बड़े भाई हैं, बच्चे के गार्जियंस हैं, चौबीस घंटे बच्चे के साथ रहते हैं, हमारी निगरानी में बच्चा रहता है। इतना आसान नहीं है बच्चे को टैकल करना, एक साल उसको पढ़ाना। तो काफ़ी बातें मैनेजमेंट की मैं बात करूं तो जैसे क्लासों के बारे में बताया, बच्चे को रोज जो है सुबह आती क्लास चाहिए परफेक्ट, उसको रूटीन क्लास चाहिए। जैसे हमारे चार क्लास लगती हैं कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, जूलॉजी है, बॉटनी है। टाइम ऊपर नीचे नहीं होता, बिल्कुल परफेक्ट टाइम। क्लास में कौन टीचर आना है पहले प्री डिसाइडेड होता है। कोई क्लास में टीचर गलती से इमरजेंसी हो गई, पहले भी आपको बताया, उसकी जगह रिप्लेसमेंट होगा, वही टीचर आए, उसी टीचर की जगह वही टीचर आएगा जो वो टॉपिक कंटिन्यू करेगा। बिल्कुल टाइम पास किया नहीं जाता। इतना बड़ा सिस्टम है टाइम टेबल का, कभी मिसमैनेज नहीं होता। मैंने इतने साल में देखा, कभी आज तक ऐसा नहीं देखा कि कोई क्लास खाली जा रही है, टाइम टेबल मिसमैच हो गया। बताना चाहूँगा हमारे अंकित जी हैं जो टाइम टेबल वगैरह सेट करते हैं। कई बार मैं देखता हूँ कि इतना भयंकर काम है, लेकिन उनका इंटरेस्ट है, उनका डेडिकेशन है। वो सोचते हैं सर ये, ये मेरे लिए तो बहुत छोटी सी बात है, क्योंकि वो डेडिकेटेड है अपने काम के प्रति। और ऑब्वियसली वो भी इंजीनियर हैं, इंजीनियरिंग करके यहाँ पर आए हैं और अपने बैच के टॉपर भी रहे हैं। वो इतना दिमाग लगाते हो। तो वही बात आ गई, हर काम को करने में आपको डेडिकेशन की आवश्यकता होती है। मैं बच्चों को भी कहूँगा कि बेटा आप में अगर डेडिकेशन है पढ़ाई के लिए तो स्टडी करो, नहीं तो बिना मतलब अपने गार्जियंस का पैसा खराब मत करो, अपना समय खराब मत करो। और आप ऐसी जगह चले गए तो आपको वो क्या करेंगे, केवल एक कस्टमर समझेंगे कि हमारी वो क्लास का हिस्सा है, हमारी भीड़ का हिस्सा है, फीस दे गया और इनके ऊपर हमें कोई वर्क नहीं करना। CLC की क्वालिटी यही है। एक एवरेज बच्चे को हम सेलेक्ट करवा देते हैं, जो सिलेक्शन के लायक होता है थोड़ा सा उसको सेलेक्ट करवाते हैं, और जो अच्छा टैलेंटेड है, ऑब्वियसली इनबिल्ट फीचर है, अच्छा पढ़ गया है वो, तो वो सिलेक्शन के अगर लायक था अच्छे से तो उसकी रैंक निकलवा देते हैं। और जहाँ पर भीड़ में जाते हो, जो बच्चे टॉपर टॉप करने लायक होते हैं वो मात्र सेलेक्ट होके आते हैं। कई बार उनके मार्क्स आते हैं एवरेज मार्क्स, और हमारे एवरेज बच्चे को सेलेक्ट करके एक अच्छी रैंक तक पहुंचाते हैं, क्योंकि उसके ऊपर स्पेशली इंडिपेंडेंटली वर्क किया जाता है। अब इतनी क्वालिटीज है, इतनी बातें हैं, फिर भी जो गार्जियंस हैं वो दिग्भ्रमित हो जाते हैं, क्योंकि ये मायाजाल है कोचिंग इंडस्ट्री। आपको जैसा बॉस कहते रहते हैं, कुछ भी दिखा के, मैं तो कहता हूँ दूसरों की बुराई करके ही एडमिशन कर लेते हैं कि वहाँ ये बुराई है। अरे दूसरों की आप बुराई कर रहे हो, खुद एडमिशन कर रहे हो, इसका मतलब तुम्हारे पास क्वालिटी है ही नहीं। दूसरों की बुराई करके एडमिशन करना मतलब आपके पास क्वालिटी नहीं है, दूसरों की बुराई करो और आप जो है एडमिशन करो, आपके पास क्या क्वालिटी है फिर। मैं कहना चाहूँगा दिग्भ्रमित ना हो, बच्चे को सही स्थान पे भेजें, क्योंकि वापस ये समय लौट के नहीं आता। एक एक ईयर जो है बच्चे का कीमती होता है। मैं इतना कहूँगा, हमारे कल्चर जो है फैकल्टी का बहुत अच्छा है, आपस में ट्यूनिंग इतनी अच्छी होती है, मैंने तो यह महसूस भी किया है। अब हम लोग थोड़ा सीनियर हो गए तो इन चीज़ों को जो है आगे सोचते हैं कि कैरी रहें, ये कंटिन्यू रहें। कोई भी प्रोग्राम होता है, कोई भी फैकल्टी के, चाहे सुख हो या दुख हो, सब लोग साथ रहते हैं। कोई भी प्रोग्राम होता है पूरी टीम साथ जाती है, पूरी टीम वहाँ खड़ी रहती है, और ये बहुत बड़ी बात होती है। मैंने देखा है बाकी किसी को कोई किसी से मतलब नहीं होता कि क्या है, अपने घर चले गए घर पे, कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन CLC की एक क्वालिटी है, क्योंकि हम जो है एक परिवार की तरह हैं, सुख हो या दुख हो हम एक साथ रहते हैं। रात को दो बजे भी किसी की दिक्कत आ जाए तो बिल्कुल पहुंच जाते हैं, ऐसा नहीं कि फॉर्मेलिटी कर रहे हैं। तो अच्छी एनवायरनमेंट है, अच्छा जो है कल्चर है यहाँ पर, बच्चों के लिए भी, फैकल्टी के लिए भी, हर चीज़ के लिए एक बेटर एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो मैं इतनी बात करूँगा। Thank you.